नमस्कार, मैं अनिल दीक्षित। लास्ट क्लास में हमने आपको थ्री डिजिट नंबर की स्क्वायर वैल्यू निकालना सिखाया था और आज हम आपको डिविजिबिलिटी के बारे में बताएंगे और कैसे हमको देख के ही नंबर को ये पता चल जा चल सकता है कि ये नंबर इस नंबर से पूरी तरीके से डिवाइड होगा या नहीं। तो इसके कुछ थंब रूल हैं मैथमेटिक्स में। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास नंबर कौन कौन से हैं? One, two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन। हमें ये पता करना है कि कोई भी नंबर एक का तो एक से तो हर नंबर जो है वो एक से डिवाइड हो जाता है। अभी हम दो से लेकर के तीन और नौ तक की बात करते हैं। तो किसी भी नंबर के, जैसे कोई भी नंबर है सेवन, थ्री, टू, थ्री, फाइव, अभी यहाँ पे जो यूनिट प्लेस है वहां पे हमको ध्यान देना है। इतने इस नंबर से हमें कोई मतलब नहीं है, केवल अगर एंड की जो प्लेस है वहां पर कोई भी सम संख्या लिखी हो। सम संख्याएं कौन सी होती हैं? दो है, चार है, छह है, आठ है और जीरो भी अगर यहां पे लिखा होगा तो भी ये नंबर दो से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। आपको समझ में आया? हमको पूरा भाग दे के देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लास्ट यूनिट प्लेस पे ही देख लें कि अगर यहां पे दो लिखा है या चार लिखा है या छह लिखा है या फिर आठ लिखा है या फिर जीरो लिखा है, इसका मतलब यह है कि ये नंबर डायरेक्टली दो से डिवाइड हो जाएगा। अब हम देखते हैं तीन से डिवाइड करने वाली बात। तो तीन से डिवाइड करने के लिए जैसे मान लीजिए कोई नंबर है seven, six, three, two, three, ठीक है। अभी हमें इस नंबर को चेक करना है कि ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा या नहीं। यहां पे तो हम यूनिट नंबर देखते थे, यहां पे थोड़ा सा टेक्निक अलग है। यहां पे इस पूरे नंबर को हम जोड़ लेते हैं, आपस में एक दूसरे को जोड़ देते हैं। तीन और दो पांच, पांच और दो पांच और तीन आठ, आठ और छह चौदह, चौदह और सात इक्कीस। इक्कीस जो है वो तीन से डिवाइड हो जाता है, इक्कीस तीन से डिवाइड हो जाता है ना। और अगर इक्कीस भी की जगह पे भी आपको बड़ा नंबर दिख रहा हो, जैसे इक्कीस जो आया है, अगर इसमें टू और वन को हम जोड़ दें तो ये थ्री हो जाता है। तो थ्री थ्री से डिवाइड है, इसका मतलब ये पूरी संख्या जो है वो तीन से डिवाइड हो जाएगी। अब हम बात करते हैं चार की। चार से डिविजिबिलिटी का जो नियम है वो कोई भी स्टार्टिंग की किसी भी संख्या से हमें कोई देखना नहीं है, जानना नहीं है, कितना भी लंबा नंबर हो, हमें केवल लास्ट दो डिजिट के बारे में देखना है। तो यहाँ पे यहाँ पे एक डिजिट देख रहे थे, यहाँ पे पूरा टोटल देख देख रहे थे, और यहाँ पे एंड की दो डिजिट देखेंगे। ये अट्ठाईस है दो डिजिट, अगर ये अट्ठाईस इससे डिवाइड हो रहा है, हम फोर का टेबल पढ़ते हैं तो चार सत्ते अट्ठाईस, सात बार में ये नंबर पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब ये पूरा नंबर भी चार से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा। अब बात करते हैं पांच की। पांच के लिए बहुत सिंपल सा है, किसी भी नंबर के एंड में eight seven five two zero nine, अब यहां पे जो यूनिट प्लेस है वहां पे या तो पांच लिखा हो और या फिर जीरो लिखा हो। अगर पांच लिखा होगा या जीरो लिखा होगा यूनिट प्लेस पे, तो ये संख्या जो है पूरी पूरी पांच से डिवाइड हो जाएगी। आपको भाग देख के देखे देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहां पे या तो पांच है या फिर जीरो है, तो ये संख्या पूरी तरीके से पांच से डिवाइड हो जाएगी। अब बात करते हैं सिक्स की। तो सिक्स से डिवीजन का जो तरीका है वो ये है कि जैसे सपोज that एक नंबर हम लेते हैं three five two six four, ये नंबर हमें पता करना है थ्री से डिवाइड सिक्स से डिवाइड होगा या नहीं। तो सिक्स को अगर हम गौर से देखें तो टू थ्री जा सिक्स होता है, टू थ्री जा सिक्स होता है। यहां पे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि ये टू से डिवाइड हो रहा है, तो हमने आपको बताया था कि अगर यहां पे कोई भी इवन नंबर लिखा हुआ है तो फिर ये टू से डिवाइड है, इसका मतलब एक कंडीशन पूरी हो गई। अब दूसरी कंडीशन थ्री के लिए, तो हम यहां पे देखते हैं छह चार दस, दस और दो बारह, बारह पांच सत्रह और अठारह उन्नीस बीस, बीस जो है वो तीन से डिवाइड नहीं होता है। इसका मतलब ये नंबर भी तीन से छह से डिवाइड नहीं होगा। लेकिन इसकी जगह पे अगर यहां पे फोर लिखा हो सपोज that, अब फिर से देखें तो यहां पे पहली कंडीशन सेलेक्ट हो गई कि हाँ भाई ये दो से डिवाइड हो रहा है। अब तीन से देखने के लिए छह चार दस, दस और दो बारह, बारह पांच सत्रह, सत्रह और चार इक्कीस, अभी ट्वेंटी वन आया। इसका मतलब ये है कि ट्वेंटी वन थ्री से डिवाइडेड है, इसका मतलब ये संख्या जो है वो छह से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगी। अब बात नंबर आता है सात का। तो सात का प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, इसलिए हम आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाएंगे। उससे पहले हम आठ को देख लें। तो आठ को देखने के लिए <coughs> हम फिर आपको एक नियम बताते हैं इसका। कोई भी नंबर लिखें five three six two four eight eight. ठीक है, यहां पे हमने ये देखा था कि कोई भी जो दो डिजिट हैं वो अगर चार से डिवाइड हो रही हैं तो वो पूरी संख्या चार से डिवाइड हो जाएगी। यहां पे दो की जगह पे तीन डिजिट को देखेंगे। क्या करेंगे? तीन डिजिट को देखेंगे। अगर ये तीन डिजिट जो है वो आठ से डिवाइड हो रही हैं तो इसका मतलब ये पूरी संख्या आठ से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगी, मतलब कोई भी डेसिमल वगैरह कुछ भी रिमाइंडर वगैरह नहीं बचेगा। तो अभी इसको तीन डिजिट को चेक करें, आठ छह अड़तालीस और आठ एकम आठ, इसका मतलब ये संख्या पूरी तरीके से डिवाइड हो रही है आठ से। ठीक है, अब आता है बात नौ की। तो नाइन के लिए फिर वैसे ही सिंपल सा जैसे थ्री का था उसी तरीके से नाइन का है कि जो पूरा नंबर अगर थ्री से डिवाइड हो जाता है तो संख्या भी थ्री से डिवाइड हो जाएगी। और इसी तरीके से हम देखते हैं जैसे three seven six two five four, ये संख्या हमने लिखी। अब हमें पता करना है ये नौ से डिवाइड होगी या नहीं। तो यहां पे हम जोड़ना शुरू करते हैं, चार और पांच नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, सत्रह और सात चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन। अब सत्ताईस को अगर नौ से भाग देंगे तो सीधा सीधा चला जाएगा। इसका मतलब ये पूरी संख्या भी नौ से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगी। इस वीडियो को अगर पसंद आया हो तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आपके लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से हमको भी मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए और अच्छी वीडियो लेके आते रहें। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको सेवन से कैसे हम पता करते हैं कि कोई नंबर सेवन से डिविजिबल है या नहीं, वो सिखाएंगे। धन्यवाद।